हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की सबसे शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। जिसने भी इंडियन navy tradesman mate का पेपर दिया था उसके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है गाइज, क्योंकि इस वीडियो में आप देखेंगे कि आपकी रिजल्ट की डेट क्या रहने वाली है, ऑफिशियल कट ऑफ आपकी कितनी जाएगी, कैटेगरी वाइज आपके कितने मार्क्स आए कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए, मेडिकल आपका कब होगा, कैसे होगा, क्या क्राइटेरिया मेजरमेंट है, यानी इंडियन navy tradesman mate से रिलेटेड जो भी सवाल है सभी का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं। अगर गाइज आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कैटेगरी वाइज अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सभी रेडी रहना। जनरल कैंडिडेट के लिए पैंसठ से लेकर अड़सठ नंबर सफिशिएंट होंगे गाइज। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है तो बासठ से लेकर चौंसठ नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए साठ से बासठ, एससी कैंडिडेट के लिए सत्तावन से लेकर साठ। अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो पचपन से लेकर सत्तावन नंबर, एक्स सर्विसमैन के लिए तिरपन से पचपन, पीडब्ल्यूडी के लिए पचपन से सत्तावन, पीडब्ल्यूडी और सब कैटेगरी के लिए उनसठ से इकसठ, वीएच कैटेगरी के लिए चौवन से छप्पन और एचएच कैटेगरी के लिए तिरपन से पचपन। अगर आपके इतने मार्क्स हैं गाइस तो ये समझ लीजिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका नाम आ गया। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वो भी मैं आपको यहीं पर बताऊंगा, रिजल्ट की डेट बताऊंगा और मेडिकल के बारे में भी बताऊंगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से सभी लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलना। EXAM 4U चैनल को बेल आइकन को ऑन कर लेना, जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं आपकी डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की। टेंथ की मार्कशीट सभी को लेकर जानी है, आपकी कोई भी कैटेगरी हो सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट ये है। ये सभी डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने हैं। आईटीआई का सर्टिफिकेट सभी को लेकर जाना है, कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है, जाति प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है, जाति प्रमाण पत्र भी आपका सेंटर का होगा, स्टेट का बिल्कुल भी नहीं चलेगा। आईडी प्रूफ लेकर जाना है। आईडी प्रूफ में आपके पास कोई भी आईडी हो, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी हो, पासपोर्ट हो, इनमें से कोई भी आईडी आपके पास हो वो लेकर आप चले जाएं। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है। मूल निवास प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है तो सभी मूल निवास प्रमाण पत्र भी लेकर जाएं। रेजिडेंस प्रूफ के लिए आपका मांगा जाता है मूल निवास प्रमाण पत्र। ये होगी आपकी डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की बात। अब गाइस बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की। इंडियन navy tradesman mate पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से है। कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम था, जो बच्चे ऑनलाइन एग्जाम में पास होंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा दिया जाएगा और जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे उनका कराया जाएगा medical. Medical military hospital, government hospital दोनों में कराया जाता है, जिसका सेंटर जहां पर भी आएगा वहां पर अपना मेडिकल आप करा लें। गाइज वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से लाइक और सब्सक्राइब करते हुए चलना, बेल आइकन को ऑन कर लेना। जो भी अपडेट होगी हंड्रेड परसेंट सटीक जानकारी के साथ आपको EXAM 4U चैनल पर ही देखने को मिलेगी।
अब बात कर लेते हैं गाइस आपकी मेडिकल की। मेडिकल का आपका क्राइटेरिया मेजरमेंट क्या है? मिनिमम 45 किलोग्राम आप में वजन होना चाहिए। आपकी आई साइट सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। अगर आपको चश्मा भी लगाया गाइस तो सिक्स बाई ट्वेल्व आपका मांगा हुआ है। आपकी कोहनी पंद्रह डिग्री से ज़्यादा बाहर नहीं निकलनी चाहिए। आपके घुटने मिले हुए नहीं होने चाहिए। टैटू के बारे में काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि हम टैटू का क्या करें, निकलवाएं या ना निकलवाएं। दोस्तों मर्जी है, टैटू निकलवाना चाहिए आप निकलवा सकते हैं, नहीं निकलवाना चाहिए ना निकलवाएं। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि हमारे घुटने मिले हुए हैं, क्या रेस वगैरह होगी? दोस्तों इंडियन navy tradesman मेट में कोई रेस वगैरह नहीं है, कोई फिजिकल नहीं है, केवल आपका मेडिकल कराया जाएगा। घुटने मिले हुए जिसके भी होते हैं वो मेडिकली और फिजिकली दोनों से फिट नहीं होता, जिसके कारण उसको बाहर कर दिया जाता है और काफ़ी बच्चे बाहर भी किए गए हैं प्रीवियस ईयर भर्ती में। अगर आपको कोई मेजर फ्रैक्चर वगैरह है तो भी आपको बाहर कर दिया जाएगा। ये हो गया आपकी मेडिकल से रिलेटेड बात गाइस। अब बात कर लेते हैं आपकी रिजल्ट की। रिजल्ट में देरी क्यों हो रही है? रिजल्ट में देरी इसलिए हो रही है क्योंकि प्रीवियस ईयर भर्ती अभी तक आपकी पूरी नहीं हुई है। जब तक वो पूरी नहीं होगी इस बार का आपका रिजल्ट नहीं आएगा। रिजल्ट कब तक आएगा? रिजल्ट आपका 20 अक्टूबर तक आएगा, इससे पहले आपका गाइस रिजल्ट नहीं आएगा। 20 अक्टूबर तक रिजल्ट आएगा, देन उसके बाद नवंबर और दिसंबर में आपको जो है मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। लास्ट ऑफ दिसंबर में ज्वाइनिंग लेटर मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। दिसंबर के लास्ट से ज्वाइनिंग लेटर मिलेंगे, इससे पहले आपको ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिलेंगे। तो guys Indian navy tradesman mate से रिलेटेड सभी बातें मैंने आपको बता दी। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइज फटाफट से सभी लाइक जरूर कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर दें। और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। वीडियो को फैला देना जिसने भी इंडियन navy tradesman मेट का पेपर दिया है, ताकि उन्हें भी पता जाए पता चल जाए कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन होने वाला है, कट ऑफ आपकी क्या जाएगी, रिजल्ट कब आ रहा है और मेडिकल का क्राइटेरिया मेजरमेंट आपका क्या रहने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।